जीवन में संघर जितना कठीन होगा सफलता उतनी ही उची और सांदार होगी ये लाइने प्रिया अपनी नोड़ बूक में लिख रही है और ये साबित उन्होंने कर दिया है कि गरीबी कभी सफलता के आगे आड़े नहीं आ सकती हमारे साथ प्रिया है और क्लास 10 में इन्होंने नववा रैंक हासिल किया है और पूरे 36 गड़ का नाम रोसन किया है उससे कहीं जादा काविले तारीफ इनके परिवार की करना चाहेंगे क्योंकि इनके पिता एक रिक्सा चालक है एक छोटे से कमरे में रहकर प्रिया ने इस प्रिया हमारे साथ सिधे तो और पर जुड़े प्रिया सबसे पहले तो आपको नियूज एटीन की तरफ से धेर सारी शुक्त काम रहें है थैंक्यू सर आपके पूरी ट्यून को थैंक यू प्रिया बताए कि किस तरीके से असंघर्स रहा है इस काम्याबी को हासिल करने लि और लुए आपके में कौन साथ दिया मेरा इंडर कितने घंटे पड़ाई करना होता है टौपर वनने के लिए ज़्याधा नहीं चार गंटे प्राइड तो कर सकते हैं आप कैसे तैयारी करते हैं मैं मेरा चार फास घंटे का रहता था बहुत ज्यादा मतलब नहीं दिन पर पड़ पाती थी स्कूल कोचिंग सब रहता था इसलिए बाकी एक दम जी जान भी तो नन करना पड़ता डेली करो तो हो जाता है कैसा रूटीन रहता था आपका नैस फिर फिर से पढ़ाई करती थी और रात को यही दस बचे तक लोग कहते हैं कि सरकारी स्कूल का बच्चा टॉपर नहीं बन सकता यह तो गलास हो गया है मैंने किया और ऐसा नहीं होता मेरे में सारी सरकारी स्कूल में पढ़ती हैं पूरों मेरा फॉस्ट क्लास से अपना थै प्रिया के जहन में क्या है क्या करना चाहती है अब इंजिनरिंग के फिल्ड में जारी हूं गरीबी बहुत करीब से देख रही हैं आप पिता जी सुबह से निकलते हैं क्या रूटीन होता है उनका लानote सब्सक्राइब लात सब्सक्सक्राइब लेखे तो कुछ गलत कडम उठाने उनको क्या minder चाहेंगा उनको कोई भी गलत कदम तो बेसिकली पहले सबसे बात की उठाना ही नहीं चाहिए क्योंकि लब तुछ सिफ परसेंटेज है आगे जाकि बहुत लोग फैल अभी हुए आगे जाकि फैल वर तो बहुत कुछ इंसानों को सिखाते को इंसान हारता तो है नहीं सिखते हैं और जि प्रिया साहु के पिता जी इतवारी साहु इस वक्त मेरे साथ मौझूद हो और वो उस आटों पर मौझूद है जिससे इनका पूरा परिवार चलता है और इसी के पैसे से प्रिया और अपने पूरे परिवार का जो है पालन पोजिशन करते हैं उनकी पढ़ाई लिखाई का पूरा खर्च यह यहीं से निकालता है किस तरीके से संगर्स है इतवारी जी आपका संगर्स करना पड़े पड़ता ही है और गर्वा है मुझे हमारी लड़की अच्छी परसेंट लेकर आई है और मेहनत बहुत की है कितना संगर्स करते रहे हैं आप उनकी जरुतों को जैसे बीटिया की कोई जरुवत पूरी जो बोलती थी कुछ कमी है उसको गाइड है कोचिंग है और जैसे सैकल से जाना है सैकल लिए ऐसा टाइप का मतलब जो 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 मांग करती थी उसके लिए कहीं कहीं लाकर हम आटों चला कर उसका मांग को पूरी करते थे क्या बनाना चाहते हैं विटिया को क्या बनना देखते चाहते हैं वह तो सुरू से ही इंजिनिंग का सपना देखी थी और हम लोग मैं भी पढ़ा था गड़ी थी लेकर और आगे मानी पढ़ पाया तो मेरा लगवाग लगवाग सपना को मेरे लड़की पूरा कर रही आज बहुत खुसी हो तो पिता के सपने को सच करना हर बच्चे का एक भरुशा रहता है कि वो अपने पिता के लक्ष को, अपने पिता के सपनों को पूरा करे और इसी सपनों को पूरा करने के लिए प्रिया जी जान से महनत कर रही है और यही वज़ा है कि उसकी महनत ने रंग भी दिखाया है बिलासपूर से News 18 के लिए उमेश महोरी